हाय एवरीवन, आज मैं बात करूंगी broccoli की, जो कि एक superfood है। ये क्यों superfood है और इसको कैसे खाया जाता है, आज हम इस पर बात करेंगे। Broccoli को आप कभी भी कच्चा नहीं खाएंगे क्योंकि इसमें बग्स होते हैं और ये आपके पेट में जाके कई तरीके के इश्यूज़ क्रिएट कर सकते हैं, कई तरीके की, आ, इससे प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो आप इसे कच्चा नहीं खाएंगे, आप इसको या तो स्टीम करेंगे या फिर उबाल करके खाएंगे। अब स्टीम कितना करना है, आपको इसको 4 टू 5 मिनट स्टीम करना है और उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि इसमें टेस्ट नहीं है तो आप हल्का सा इसे हल्का सा शैलो फ्राई कर लीजिए, साटे जिसे कहते हैं। हल्का सा किसी भी ऑयल के साथ आप इसे शैलो फ्राई कर लीजिए और सीजनिंग कर लीजिए सॉल्ट से, ब्लैक पेपर से। अदरवाइज़ आप, अ, इसको बॉईल कर सकते हैं। बॉईल करने का तरीका यह है कि आप ऑलरेडी उबलते हुए पानी में इसके छोटे-छोटे पीसेस करके डालेंगे और फिर इसको कम से कम 1.5 मिनट तक बॉईल करेंगे और उसके बाद इसे निकाल लेंगे, ठंडा करेंगे और फिर आप इसको किसी और सैलेड के साथ मिला के खा सकते हैं या सीधे इसी को खा सकते हैं, सीजनिंग कर सकते हैं इसकी। वैसे ये ब्लैक पेपर और सॉल्ट के साथ काफ़ी टेस्टी लगती है तो आप इसके साथ कर सकते हैं। इसको बहुत ज़्यादा उबालना नहीं है क्योंकि अगर आप इसे ज़्यादा उबालेंगे तो इसके जो एंजाइम्स होंगे वो ब्रेक हो जाते हैं, जो कि एंटी कैंसरस होते हैं, जो कैंसर से लड़ने में मदद करते हैं और जो एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं। तो आप इसको बहुत ज़्यादा नहीं उबालेंगे। इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू काफ़ी हाई है, इसमें कई तरीके के विटामिन्स, मिनरल्स और हाई लेवल ऑफ प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है। इसकी कैलोरी लो है, इसलिए इससे वेट गेन नहीं होता है क्योंकि ये हाई ऑन फाइबर है तो आपकी ब्लड शुगर को कम करता है और वेट लॉस में हेल्प करता है। ये क्योंकि हाई ऑन फाइबर है और इसमें पोटेशियम है तो इसलिए ये हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। इसमें कई तरह के विटामिन हैं जैसे कि A, D, E, C, B six और मिनरल्स हैं मैग्नीशियम, आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम। ये एक अच्छा antioxidants है, फ्री रेडिकल से दूर रखता है, एंटी इन्फ्लामेटरी है, कई तरीके के कैंसर को ट्रीट करता है, ब्लड शुगर इससे लो होती है, कोलेस्ट्रॉल कम होता है, ये बाउल मूवमेंट में हेल्प करता है, that means ये आपके डाइजेशन में हेल्प करता है और वेट लॉस के लिए ये एक बहुत अच्छी वेजिटेबल है। इसको आपको नमक के साथ बॉईल नहीं करना है, अगर आप इसे नमक के साथ बॉईल करेंगे तो इसकी जितनी भी न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो ख़त्म हो जाएगी। और इसकी जो आप स्टेम देख रहे हैं ये सारे ही खाने के लिए हैं, इसको आप फेंकेंगे नहीं, इसको आप हल्क छील लेंगे और फिर इसको सीधे भी खा सकते हैं, इसको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है स्टेम को। लेकिन जो इसका फ्लावर है, ये जो फूल देख रहे हैं, इसको बॉईल करने की ज़रूरत है क्योंकि इसी में कीड़े होते हैं, इसी में बग्स होते हैं जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो आप इसको उबाल के या स्टीम करके खाइए और जो इसकी स्टेम है इसको आपको धो के छील के खा सकते हैं, रॉ खा सकते हैं। रॉ आप फूल नहीं खाएंगे, आप रॉ फ्लावर नहीं खाएंगे, इसको या तो आपको स्टीम करना है या बॉईल करना है। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय।